नमस्कार, मैं हूं अनीता और आप देख रहे हैं मैं भी भारत का न्यूज बुलेटिन आदिवासी डेली। आज के बुलेटिन में आपको दिखाएंगे मेघालय और नागालैंड में बीजेपी ने उतारे उम्मीदवार, त्रिपुरा में मुख्यमंत्री ने ग्रेटर टिपरालैंड की मांग को किया खारिज। MBB POLL में बात करेंगे आदिवासियों के लिए बजट में बड़ी घोषणा, सिकल सेल के बारे में, और जानेंगे क्या कहते हैं आंकड़े। तो शुरुआत करते हैं हेडलाइंस के साथ। मेघालय में अपने दम पर चुनाव लड़ेगी बीजेपी, 60 उम्मीदवारों के नाम घोषित। नागालैंड में बरकरार रहेगा बीजेपी एनडीपीपी गठबंधन, बीजेपी ने जारी की 20 उम्मीदवारों की सूची, 40 सीटें मिली एनडीपीपी को। त्रिपुरा में IPFT का door to door campaign, मुख्यमंत्री माणिक साहा ने ग्रेटर टिपरालैंड की मांग को किया खारिज। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में सैकड़ों आदिवासियों ने निकाली रैली, वन अधिकार की मांग। MBB POLL में जानेंगे कैसे सिकल सेल अनीमिया मुक्त भारत का लक्ष्य होगा पूरा। अस्मिता और अधिकार में आपको बताएंगे तारपा वाद्य यंत्र के बारे में। और अब खबरें विस्तार से। आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से, और खबर है मेघालय से। मेघालय में भारतीय जनता पार्टी ने अपने दम पर चुनाव लड़ने का फैसला किया है। राज्य में विधानसभा की 60 सीटों पर 27 फरवरी को मतदान होना है। उससे पहले आज बीजेपी ने सभी 60 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। बीजेपी ने इस बार राज्य में सशक्त मेघालय का नारा दिया है। आपको बता दें, मंगलवार से मेघालय में नॉमिनेशन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख 7 फरवरी है। चुनाव नतीजे 2 मार्च को आएंगे। बीजेपी ने पिछले विधानसभा चुनाव में 47 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे थे और उसे महज 2 ही सीटों पर जीत मिली थी। वर्तमान में मेघालय में नेशनल पीपुल्स पार्टी की अगुवाई में United Democratic Party, People's Democratic Front, Bhajpa और Hill State People's Democratic Party की गठबंधन सरकार है और कोनराड संगमा इसका नेतृत्व कर रही हैं। हालांकि आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर अभी तक किसी भी राजनीतिक दल ने गठबंधन बनाकर चुनाव लड़ने की घोषणा नहीं की है। वहीं राज्य में इस बार एक नई पार्टी भी चुनावी मैदान में है, तृणमूल कांग्रेस। पूर्व मुख्यमंत्री मुकुल संगमा के नेतृत्व में कांग्रेस के 17 में से 12 विधायकों को तोड़कर तृणमूल कांग्रेस फिलहाल राज्य की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है। हालांकि इसमें से 3 विधायक उससे नाता तोड़ चुके हैं, यानी अब राज्य में उसके 9 विधायक ही बचे हैं। पार्टी ने राज्य की 60 में से 52 सीटों पर उम्मीदवार उतारने का फैसला किया है। मेघालय के साल 2018 के चुनाव में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला था। कांग्रेस 21 सीट पर जीत दर्ज कर सबसे बड़ी पार्टी बनी थी। वहीं कॉनराड संगमा के नेतृत्व वाली एनपीपी 19 सीट पर जीत के साथ दूसरे नंबर पर थी। यूडीपी को 6 सीट पर जीत मिली थी तो पीडीएफ के खाते में 4 सीटें गई थी। बीजेपी और एचएसपीडीपी को 2-2 सीटों पर सफलता मिली थी।
और अब मेघालय से चलते हैं नागालैंड। विधानसभा चुनावों के लिए भारतीय जनता पार्टी ने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। नागालैंड में बीजेपी 20 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, वहीं बाकी की 40 सीटें सहयोगी दल एनडीपीपी को दी गई हैं। बीजेपी ने आज अपने उम्मीदवारों की सूची जारी की। वहीं नागा पीपुल्स फ्रंट यानी एनपीएफ ने कहा कि वो 3 फरवरी को अपने उम्मीदवारों की सूची और चुनाव घोषणा पत्र जारी करेगा, जबकि सात सशस्त्र नागा संगठनों के संयुक्त banner Naga national political groups की कार्यकारी समिति ने अपने संभावित उम्मीदवारों से अपील की है कि वो नामांकन दाखिल ना करें। ये समूह इस विधानसभा चुनाव का बहिष्कार कर रहा है। दरअसल केंद्र सरकार और एनएससीएन-आईएम के बीच 2015 में नए सिरे से बातचीत के बाद नागा नेशनल पॉलिटिकल ग्रुप्स को भी शांति वार्ता में शामिल किया गया था, लेकिन इस साल चुनाव को देखते हुए ये समूह नागा मुद्दे को उठा रहा है। कुछ खबरों में ये भी सामने आया है कि चुनावों को देखते हुए आम आदमी पार्टी, जेडीयू और आरजेडी ने भी नागालैंड में अपने उम्मीदवार उतारने का ऐलान किया है। हालांकि अभी तक इनके उम्मीदवारों की घोषणा और सीटों का ऐलान नहीं हुआ है। बता दें, वर्तमान में नागालैंड चुनावों से पहले एकमात्र चुनाव पूर्व गठबंधन है नेशनल डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी यानी एनडीपीपी और भारतीय जनता पार्टी के बीच। ये गठबंधन राज्य में वर्तमान विपक्ष विहीन सरकार का नेतृत्व करता है। वहीं चुनावी राज्य त्रिपुरा में बीजेपी ने टिपरा मोथा की मांग को खारिज कर दिया है। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री माणिक साहा ने गुरुवार को कहा कि टिपरा मोथा की मांग आदिवासी समुदाय की भावनाओं के साथ खिलवाड़ है। दरअसल राज्य की आदिवासी पार्टी टिपरा मोथा ग्रेटर टिपरालैंड की मांग को लेकर चुनाव लड़ रही है। साहा ने विपक्ष पर हमला करते हुए कहा कि अन्य समुदायों यानी बांग्ला भाषियों के खिलाफ नारे लगाने वाले अब उनका ही समर्थन पाने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा, त्रिपुरा के लोगों को समझना होगा कि प्रधानमंत्री ही हैं जो उनके लिए कुछ कर सकते हैं और कोई नहीं। जब आदिवासी कल्याण की बात आती है तो प्रधानमंत्री वास्तव में उदार हैं। पिछले पाँच साल में पांच आदिवासी नेताओं को पद्मश्री सम्मान मिला है। साहा ने दावा किया कि चुनाव में भाजपा अपने दम पर 40 से 41 सीटों पर जीत हासिल करेगी। उन्होंने बताया कि राज्य में आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी और IPFT का मुख्य चुनावी मुद्दा स्थानीय लोगों के विकास पर रहेगा। वहीं बीजेपी के सहयोगी IPFT ने आज door to door campaign किया है। IPFT उम्मीदवार जयंती देव वर्मा ने इस कैंपेन का नेतृत्व किया। ये कैंपेन पार्टी ने आश्रमबाड़ी में गोपाल नगर गांव में किया। आपको बता दें, जयंती देव वर्मा त्रिपुरा के दिग्गज आदिवासी नेता और IPFT के संस्थापक अध्यक्ष एनसी देव वर्मा की बेटी हैं। इस साल जनवरी में ही एनसी देव वर्मा का निधन हो गया था।
और अब खबर है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले के मरिहान तहसील के सैकड़ों ग्रामीणों ने वन अधिकारों के लिए रैली निकाली। तहसील के सात गांवों के आदिवासियों ने इस रैली में हिस्सा लिया। राजापुर ग्राम पंचायत के ढेकवा गांव के जंगलों में सैकड़ों आदिवासियों ने वन अधिकार अधिनियम को लागू करने और उनके खिलाफ दर्ज सभी मामले वापस लेने की मांग की। रैली के दौरान आदिवासियों ने महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा जॉब कार्ड और 600 रुपए प्रतिदिन मजदूरी पर एक साल में मजदूरों के लिए न्यूनतम 200 दिन काम की मांग भी की थी। आपको बता दें, ये विरोध प्रदर्शन भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के बैनर तले किया गया। सीपीआईएम के जिला अध्यक्ष राजनाथ यादव ने कहा कि जंगल की भूमि सामंती भू माफियाओं और तथाकथित धार्मिक बाबाओं के नियंत्रण में है। इस तरह के माफिया फर्जी दस्तावेज बनाकर और पुलिस और सरकार का समर्थन जीतकर आदिवासियों की जमीन हड़प रहे थे। उन्होंने कहा कि उपजाऊ भूमि से अवैध कब्जे को हटा दिया जाना चाहिए और इसे भूमिहीन आदिवासियों के बीच वितरित किया जाना चाहिए। प्रदर्शन कर रहे आदिवासियों ने स्थानीय पुलिस पर आदिवासियों को वन भूमि से दूर रखने के कई अवैध तरीकों में कथित रूप से शामिल होने का आरोप भी लगाया। अपने दूसरे सेगमेंट MBB POLL में आज हमने मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल पर आपसे एक सवाल किया था। वो सवाल था, बजट 2023 में केंद्र सरकार ने आदिवासी इलाकों में सिकल सेल अनीमिया रोग को साल 2047 तक खत्म करने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए सात करोड़ आदिवासियों की जांच की जाएगी। क्या आपको लगता है कि सरकार ये लक्ष्य तय समय में पूरा कर पाएगी, जब आज भी आदिवासी इलाकों में स्वास्थ्य सुविधाएं पूरी तरह से नहीं पहुंच पाई है? इस सवाल के जवाब में सबसे ज्यादा यानी छिहत्तर प्रतिशत लोगों ने माना कि पहले आदिवासी इलाकों में स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाई जानी चाहिए। वहीं 20 प्रतिशत लोगों के मुताबिक सरकार दो हज़ार सैंतालीस तक ये लक्ष्य पूरा कर लेगी, जबकि चार प्रतिशत लोगों ने पता नहीं का ऑप्शन चुना। लेकिन हमने ये सवाल क्यों पूछा था? बुधवार को केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने बजट के दौरान दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल अनीमिया को खत्म करने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन की घोषणा की। इस मिशन के तहत आदिवासी इलाकों में सात करोड़ लोगों की जांच की जाएगी, लेकिन खराब स्वास्थ्य सुविधाएं और मौजूदा योजनाओं के कार्यान्वयन की कमी इस लक्ष्य को संदिग्ध बनाती है।
दरअसल सिकल सेल अनीमिया से सबसे ज्यादा प्रभावित हैं आदिवासी युवा। आदिवासी आबादी में इसकी पॉजिटिविटी रेट 9% है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा बड़ी जनजातीय आबादी वाले राज्यों में देश के कुल 12 लाख लोग इससे पीड़ित हैं। महाराष्ट्र का पूर्वी विदर्भ लगभग पचास हजार रोगियों के साथ इस बीमारी का सबसे बड़ा केंद्र माना जाता है। जनजातीय मामलों के मंत्रालय की 2016-18 की राष्ट्रव्यापी रिपोर्ट के अनुसार एक दशमलव एक तीन करोड़ से ज्यादा जनजातीय आबादी की सिकल सेल रोग के लिए जांच की गई थी। इनमें से 9.96 लाख पॉजिटिव पाए गए और अन्य 9.49 लाख वाहक पाए गए। पिछले साल फरवरी में जनजातीय मामलों की राज्य मंत्री रेणुका सिंह सरूता ने खुलासा किया था कि महाराष्ट्र में कुल एक लाख उनहत्तर हजार एक सौ इक्यानवे लोगों में इस लक्षण का पता चला था, जबकि गुजरात में सात लाख उनतीस हजार पाँच सौ इकसठ की पहचान की गई थी। ऐसे में इस बीमारी का खात्मा करना बेहद जरूरी है, लेकिन आदिवासी इलाकों में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव इस लक्ष्य के आड़े आ सकता है। इन इलाकों में स्वास्थ्य की बुनियादी सुविधाओं, दवाओं और विशेषज्ञों की कमी ने मृत्यु दर को भी बढ़ा दिया है। अभी तक देश में सिकल सेल से होने वाली मौतों का कोई आंकड़ा मौजूद नहीं है। इस बीमारी को बोन मैरो ट्रांसप्लांट से ठीक किया जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर आदिवासी जिलों में बोन मैरो सेंटर तक नहीं है। शहरों में निजी अस्पतालों में इसका खर्च 25 लाख रुपए से ज़्यादा है। वहीं आदिवासी इलाकों में ब्लड बैंक की सुविधा भी नहीं मिलती है। जानकारों का मानना है कि इस बीमारी को रोकने के लिए सबसे ज़्यादा युवाओं को स्क्रीनिंग समूह में शामिल करने की ज़रूरत है। ये स्क्रीनिंग शादी से पहले की जानी चाहिए। अपने तीसरे और आखिरी सेगमेंट में आज आपको बताएंगे संगीत के एक वाद्य यंत्र तारपा के बारे में। तारपा एक जनजातीय वाद्य यंत्र है जिसका उपयोग वारली आदिवासियों द्वारा उनके उत्सव नृत्यों में किया जाता है। ये एक वायु वाद्य यंत्र है जो सूखी लौकी, पत्तियों और बांस से बनाया जाता है। ये वारली आदिवासियों जितना ही प्राचीन और अनूठा है। तारपा बजाने वाले संगीतकार इस यंत्र को अपनी खुशी, परंपरा और समुदाय के लिए बजाते हैं। वो अपने लोगों के लिए विरासत को जीवित रखने के लिए इसे बजाते हैं। तारपा बजाने या नाचने के लिए इन आदिवासियों को किसी गुरुकुल या मास्टर की जरूरत नहीं होती है। इनके घर और गांव ही इनके गुरुकुल हैं। तारपा दशहरे से लेकर दिवाली तक बजाया जाता है। हालांकि दिवाली पर विशेष रूप से अन्न देवता को प्रसन्न करने के लिए इसे बजाया जाता है। इसके बाद इसे रख दिया जाता है। लंबे समय तक रखे रहने से ये वाद्य यंत्र कई बार बिगड़ जाता है। दशहरे से कुछ दिन पहले तारपा को फिर से दुरुस्त किया जाता है।
तारपा की धुन जैसे ही बजती है, आदिवासियों का नाच शुरू हो जाता है। पीठ के पीछे एक दूसरे के हाथ मजबूती से पकड़ते नाचते लोगों में दर्शकों में से दौड़कर अचानक कोई भी शामिल हो जाता है। ये नाच लगातार चलता रहता है। और आज के इस बुलेटिन में इतना ही। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमें मिस कॉल दें। अगर आप हमें कोई सुझाव भेजना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मैं भी भारत के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।